Hello guys, welcome to my YouTube channel Let's Cognize. आज हम डिस्कस करेंगे meg7 Indian English literature का जो हमारे पास फर्स्ट ब्लॉक है Non Fictional Prose, उसकी हम यूनिट फिफ्थ को एक्सप्लेन करेंगे, रीड करेंगे, इसमें डिस्कस करेंगे जो है हमारे पास Nirad C. Chaudhuri की। इसमें हमारे पास काफी टॉपिक है जैसे objective, introduction, the autobiography of an unknown Indian, ऐसे सभी टॉपिक है, पर इस वीडियो में हम ओनली डिस्कस करेंगे ऑब्जेक्टिव एंड इंट्रोडक्शन को। नाउ हम स्टार्ट करते हैं ऑब्जेक्टिव से। In this unit we will read selection from the Nirad C. Chaudhuri autobiography. इसमें क्या है, हम किसके बारे में रीड करेंगे, Nirad C. Chaudhuri की ऑटोबायोग्राफी के बारे में। और इसमें क्या है, एग्जामिन किया गया है एक लॉन्ग चैप्टर जो किसमें से लिया गया है, the autobiography of an unknown Indian में से। और ये जो बुक है चौधरी की बुक है वो क्या है, एक फेम के लिए है। और इसमें क्या है, टू सिलेक्शन की गई है सीक्वल से, thigh hand great anarch to acquaint our self with the Chaudhuri distinctive prose style. इसमें क्या है, ये जो ग्रेट अनार्क बुक है इसमें क्या है, चौधरी के प्रो स्टाइल के बारे में और उनके बिलीफ्स के बारे में डिस्कस किया गया है। His opinion are controversial, और उनका जो विचार है, ओपिनियन है, वो सभी क्या है, कंट्रोवर्शियल है, क्रिटिकल ओपिनियन है। किसके बारे में, जो भी उन्होंने अचीवमेंट की है उनको डिवाइड किया गया है। You should aim at evaluating this leading writer. क्या है, उन्होंने खुद को मतलब Non Fictional Prose में आ, मतलब अपनी खुद की सारी ऑटोबायोग्राफी के बारे में बताया है, ऑटोबायोग्राफी के बारे में लिखा है। ये था हमारा ऑब्जेक्टिव। मीन्स टू से इस चैप्टर में जो जो भी दिया है यहाँ पर उन्होंने बताया है। और नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे इंट्रोडक्शन। जो Nirad C. Chaudhuri है उनका जन्म हुआ था 1897 में और डेथ हुई थी 1998 में। ये उनका लाइफ पीरियड था। नाउ हम स्टार्ट करते हैं line to line explanation English to Hindi. Nirad C. Chaudhuri का जन्म था वो 23 नवंबर को हुआ था। एक मिडिल क्लास फैमिली थी जो किशोरगंज में रहती थी। ये क्या था, एक स्मॉल टाउन था मयमनसिंह डिस्ट्रिक्ट ईस्ट बंगाल का। ईस्ट बंगाल का एक डिस्ट्रिक्ट था मयमनसिंह, स्मॉल टाउन था जिसमें उनका जन्म हुआ था। वो क्या थे, उन्होंने अपनी एजुकेशन बंगाल में की थी और उन्होंने अपनी बीए की डिग्री कहाँ से हासिल की थी, यूनिवर्सिटी ऑफ कोलकाता से 1918 में।
उन्होंने क्या है एमए डिग्री, मतलब एमए की जो डिग्री थी उन्होंने किसमें की थी, हिस्ट्री में की थी। बट उनका क्या है जो एग्जाम था वो क्लियर नहीं हुआ था, वो इस डिग्री में अनसक्सेसफुल रहे थे। वो क्या थे, एक स्कूल चाइल्ड थे। स्कूल के टाइम में वो क्या थे, बुक्स और इन, अपनी इंटेलेक्चुअल लाइफ से काफी ज्यादा प्रभावित थे। द एटमॉस्फेयर एट होम, उनका जो एटमॉस्फेयर था घर का, was conducive to an appreciation of western literature and music. उन क्या था, उनके घर का माहौल था जो वो क्या था, लिटरेचर और म्यूजिक, वेस्टर्न लिटरेचर और म्यूजिक का था। उन्होंने क्या है काफी ज्यादा अच्छे से रीड किया और लर्न किया यूरोपियन लैंग्वेजेस को, लाइक फ्रेंच, जर्मन, लैटिन, सभी लैंग्वेजेस को उन्होंने वेल रीड किया। लैक ऑफ मास्टर डिग्री क्या है, उन वो क्या थे, हिस्ट्री की मास्टर डिग्री में अनसक्सेसफुल रहे थे। तो क्या था, उन्हें रूल्ड आउट कर दिया गया था, मतलब उनसे वो मौका छीन लिया गया कॉलेज में पढ़ाने का। विदाउट एमए डिग्री वो कॉलेज में नहीं पढ़ा सकते थे। इससे क्या है, उन्हें सूटेबल एम्प्लॉयमेंट मतलब अच्छी जॉब मिलने में काफी डिफिकल्टीज देखनी पड़ी। For some time he tried, उन्होंने क्या है कई बार किसके लिए ट्राई किया, फ्रीलांस जर्नलिज्म के लिए, मतलब इस पर काम किया। फ्रॉम 1937 टू 1941, 1937 से लेकर 1941 तक उन्होंने क्या है शरद चंद्र बोस के साथ, मतलब के पास एक सेक्रेटरी के रूप में काम किया। शरद चंद्र बोस थे वो किसके ब्रदर थे, सुभाष चंद्र बोस के। Fed up with Bengali insularity he left Calcutta. क्या है वो, क्या है बंगाली इंसुलेटरी से जब फेडअप हो गए तो उन्होंने क्या है दिल्ली में, मतलब कलकत्ता को सेटल होने के लिए दिल्ली में छोड़ दिया और वे क्या थे, एक गवर्नमेंट जॉब मिल गई उन्हें और वे गवर्नमेंट वर्क करने लगे। He worked for All India Radio, उन्होंने क्या है काम किया पूरे इंडिया रेडियो पर 1941 से लेकर 1952 तक। But he found that Delhi too was full of Philistine, पर उन्होंने वहां क्या देखा, जो दिल्ली है वो क्या है पूरी फिलिस्तीन से भरी हुई है। ये था हमारा फर्स्ट पैराग्राफ। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया। नाउ हम डिस्कस करते हैं next paragraph. Second paragraph start करते हैं। He was extremely fortunate in marriage, वो क्या था, मैरिज में काफी भाग्यशाली थे। As Amita Malik put it, Chaudhuri the first hundred year a celebration P58, Nirad Chaudhuri would not have been what he is without the patience and unfailing support of his wife. जो Nirad Chaudhuri थे वो अब वह नहीं रहे थे जो अपनी वाइफ की पेशेंस और सपोर्ट के बिना थे।
फॉलोइंग ट्रेडिशन, ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग क्या है, उन्होंने उस लड़की को नहीं देखा था जो उनके पिता द्वारा उनके लिए चुनी गई थी। ये सब इंफॉर्मेशन उन्होंने किसमें दी है, जो उनकी ऑटोबायोग्राफी की सेकंड वॉल्यूम थी। ही हिमसेल्फ वॉज, उन्होंने क्या कहा कि मैं खुद भी ऐसा इम्प्रेसिव फिजिकल स्पेसिमन नहीं हूँ, मतलब ऐसा नमूना नहीं हूँ जैसा कि शॉर्ट, थिन और डार्क स्किन। ये सभी कुछ उन्होंने अपनी सेकंड वॉल्यूम ऑफ ऑटोबायोग्राफी में बताया है। दे हैड थ्री सन्स, उनके क्या हैं, तीन बेटे हैं और उनकी वाइफ आमिया है, जिन्होंने क्या है उनके इसेंट्रिक वेज को, मतलब मैरिड लाइफ के सिक्स डिकेड्स को मतलब सपोर्ट किया है। ही वॉज ऑलवेज एक्स्ट्रावेजेंट, वो क्या है एक्स्ट्रावेजेंट है उनके प्यार में और उनके आर्ट ऑब्जेक्ट में, और उन्होंने क्या देखा है, एक्वायर्ड किया है ये सब कुछ। ही रिकाउंट हाउ हिज वाइफ, और उन्होंने क्या बताया कि किस तरह से उन्होंने, उनकी वाइफ ने अपने गोल्ड कॉइन्स को बेचकर और अकाउंट का बैलेंस क्लियर किया, उनके अकाउंट का बैलेंस क्लियर किया जो गोल्ड कॉइन उनको मैरिज प्रेजेंट में मिले थे, मतलब उनके शादी के उपहार में मिले थे। और, uh, their financial situation did not improve even after moving to Delhi. उनकी जो फाइनल, uh, मतलब फाइनेंशियल सिचुएशन थी वो दिल्ली में रहकर भी इम्प्रूव नहीं हुई थी, क्योंकि जो चौधरी थे वो क्या थे, रेयर वाइन्स और बुक्स खरीदते रहते थे पैसे से, अ, बल जबकि उन पैसों से क्या है जो डेली रूटीन के हाउस होल्ड खर्चे हैं वो अच्छे से निपट सकते थे। ये था हमारे पास सेकंड पैराग्राफ। नाउ हम डिस्कस करते हैं थर्ड पैराग्राफ के बारे में। हिज फर्स्ट बुक, उनकी जो फर्स्ट बुक थी वो क्या थी, the autobiography of an unknown India. और meg07 में ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इसी के बेस पर आता है, Nirad C. चौधरी की the autobiography of an unknown Indian पर। इस जो ये जो बुक थी काफी ज्यादा फेमस बना दिया गया था इस बुक ने Nirad C. चौधरी को। ही वॉज डिनाउंस्ड एज, उन्हें, अ, किससे कैसे डिनाउंस्ड किया गया, एंग्लोफाइल से। But his mastery of English, और क्या है उनकी जो इंग्लिश पर मास्टरी थी उसे भी काफी ज्यादा, अ, एडमायर किया गया, मतलब उनकी काफी ज्यादा प्रशंसा की गई। Unknown Indian is actually not the first significant publication. जो अननोन इंडियन थी वो क्या है, एक्चुअली फर्स्ट पब्लिकेशन नहीं थी। जो डिफेंस ऑफ इंडिया और नेशनलाइजेशन ऑफ इंडियन आर्मी, इनके क्या थे 73 पेजेस के ऐसे थे जिन्हें क्या है 1935 में पब्लिश किया गया था पूरे इंडिया कांग्रेस कमेटी के द्वारा इलाहाबाद में। और जो नायक था उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया था कि जो दो इंटरेस्टिंग फीचर है इसमें क्या है, आ, मतलब एब्सेंट है, जैसे, आ, एक तो नोटोरियस एंग्लोफिलिया और दूसरा है हिंदू बेटिंग।
There is also not the slightest trace here of those preconceived theories and the prejudice about Hindu character and culture which gradually hardened into obstinate dogmas as Chaudhuri grew older. क्या है इसमें जो प्री कंसीव थ्योरीज थी और प्रेजुडिस था हिंदू करेक्टर के लिए, कल्चर के लिए, उसे भी यहाँ पर ट्रेस नहीं किया गया था। और जो चौधरी थे वो क्या थे, मतलब एक हार्डन्ड, मतलब पूरी हार्डन से मतलब कठोर हो गए थे जैसे जैसे वो बड़े हो रहे थे। ये था हमारे पास थर्ड पैराग्राफ। नाउ हम डिस्कस करते हैं फोर्थ पैराग्राफ। 1955 में क्या हुआ था, वो फर्स्ट टाइम अब्रोड गए थे। जो ब्रिटिश काउंसिल थी अरेंज किया था उन्होंने, मतलब सारी व्यवस्था की थी इंग्लैंड जाने के लिए। वहां पर उन्होंने फाइव वीक्स स्पेंड किए थे, मतलब पांच हफ्ते बिताए थे। और किनके इनविटेशन पर, बीबीसी के इनविटेशन पर। और उन्होंने क्या है, कुछ मतलब स्पीच प्रिपेयर की थी ओवरसीज सर्विस के लिए। The newspaper article he wrote about his visit grew into the second book. क्या है ये जो न्यूज़पेपर आर्टिकल है जिसमें उन्होंने किसके बारे में लिखा था, मतलब सेकंड बुक के बारे में, ज, जब वो इंग्लैंड गए थे। अ पैसेज टू इंग्लैंड उस बुक का नाम था, आर्टिकल का नाम था, जो क्या है एक वेरी अच्छा, मतलब बहुत अच्छा रीडेबल ट्रैवलॉग है। A passage to England receive good review in English press. ये जो आर्टिकल था अ पैसेज टू इंग्लैंड, इसमें क्या है, मतलब इसके काफी अच्छे रिव्यू हुए जो इंग्लैंड प्रेस में बताए गए। अकॉर्डिंग टू खुशवंत सिंह, खुशवंत सिंह के अकॉर्डिंग क्या है, इसके जो थ्री एडिशन थे उन्हें क्या है काफी मतलब काफी अच्छे बिके वो। It had the distinction of becoming the first book by an Indian author to have become a best seller in England. क्या है वो एक ऐसी बुक थी, मतलब एक इंडियन ऑथर के द्वारा जो क्या थे एक काफी अच्छे बेस्ट सेलर, मतलब बेस्ट सेलर बन सकते थे इंग्लैंड में। He has preconceived the concept of England drawn from his reading of English literature and he is actually conscious of the fact that English is very different from India. क्या है उन्होंने क्या बताया है अपने रिव्यू में, व्यू में कि जो इंग्लैंड है वो क्या है काफी ज्यादा अलग है इंडिया से, उसकी जो इंग्लिश है मतलब इंग्लैंड है काफी ज्यादा अलग है। हिज हैप्पीनेस एंड सीइंग, उनकी खुशी किसको देखने में है, a great many things that I had long to see since my boyhood. उन्होंने क्या है जो चीजें भी देखी अपने बॉयहुड से लेकर, makes this the most enjoyable of his book. उन्होंने क्या बताया है कि बुक्स ही है जिससे मुझे काफी ज्यादा इंजॉय मिला, आनंद मिला जिनको पढ़कर। ये था हमारे पास फोर्थ पैराग्राफ। नाउ हम डिस्कस करते हैं फिफ्थ पैराग्राफ।
फिफ्थ पैराग्राफ है, in 1970 he move to England. क्या है, 1970 वे, सत्तर में वो इंग्लैंड चले गए और उन्होंने किस पर काम स्टार्ट किया? बायोग्राफी ऑफ मैक्स मूलर पर। Just as he had never gone back to Kishoreganj after 1927। 1927 के बाद वो कभी भी किशोरगंज वापस नहीं गए, वो इंडिया कभी भी वापस नहीं आए। और वो कहाँ पर सेटल हो गए थे? यूनि-, ऑक्सफोर्ड के यूनिवर्सिटी टाउन में वो सेटल हो गए थे। और पर वो किस चीज से ज्यादा डिसअपॉइंट हुए थे जब उन्होंने देखा कि जो कंटेम्पोरेरी इंग्लिश सोसाइटी है वो काफी ज्यादा है उस पिक्चर से जो उन्हें दिखाई गई थी और मतलब रीडिंग लिटरेचर के लिए जो बनाई गई थी। He could never accept a society, उन्होंने सोसाइटी को एक्सेप्ट नहीं किया जिसमें प्रोड्यूस किया गया था हिप्पी को और ग्लोरीफाई किया गया था बीटल्स को। And his dissentment is expressed in his last book. उस ये सा, सारी इंफॉर्मेशन उन्होंने कहाँ पर शो की है? लास्ट बुक में उन्होंने एक्सप्लेन किया है। जो बुक थी उस बुक का नाम है three horseman of the new apocalypse. ये बुक है जो इसमें थ्री हॉर्समैन है, जैसे इंडिविजुअलिज्म, नेशनलिज्म और डेमोक्रेसी। ये क्या है, रिस्पॉन्सिबल है ये फैक्टर। उसी बुक में ये सारा कुछ एक्सप्लेन किया गया है नीरद के द्वारा। ये आ, मतलब सारी इंफॉर्मेशन उसमें बताई गई है। ये जो यूनिवर्सिटी है ऑक्सफोर्ड की, आ, उसने क्या है Nirad C. चौधरी को ऑनर किया था किसके साथ, डी लिट के साथ 1990 में। और जो क्वीन थी उसने क्या है सीबीई के साथ उनको सम्मानित किया था। और वे, वे क्या है एक रॉयल लिटरेरी सोसाइटी के अच्छे फेलो थे और उनकी मृत्यु हो गई थी जुलाई 1998 में, 1998 में Nirad C. चौधरी की मृत्यु हो गई थी। ये था हमारे पास फिफ्थ पैराग्राफ। और नाउ हम डिस्कस करते हैं सेकंड लास्ट पैराग्राफ। नाउ हम स्टार्ट करते हैं इसका सिक्स पैराग्राफ। जो चौधरी की थर्ड बुक थी वो क्या थी, द कॉन्टिनेंट ऑफ सर्स। ये जो वर्ड है इसको हम बोलते हैं इंग्लिश में सर्स और हिंदी में बोलते हैं sassy. An essay on the peoples of India provoked fierce controversy. क्या है ये जो एसे था लोगों पर, इंडिया के लोगों पर, इसमें इसने क्या है एक विवाद पैदा कर दिया था। He proposed the thesis that Hindu, Hindus are actually a race alien to India and are arrival from Europe. उन्होंने क्या कहा, क्या कहा था कि जो हिंदू है वो क्या है एक एलियन की तरह ही है इंडिया के लिए, जो क्या है यूरोप से आ रहे हैं। मॉडर्न हिंदूज आर, उन्होंने मॉडर्न हिंदूज के बारे में बताया है जो क्या है फेयर हेयर्ड है, ब्लू आइड आर्यंस है, जो क्या है आ, मतलब उन्होंने क्या है एक रीजन को बसाया है, एक जगह को बसाया है, किसके बीच, वोल्गा और डैन्यूब के बीच एक क्षेत्र को बसाया है। जो सर्ज है वो क्या है Sorceress in Greek mythology, जो सेसी है उन्होंने क्या कहा है कि ये एक ग्रीक मैथोलॉजी में ये एक जादूगरनी है। Anyone who drank from her cup, जो भी उसके कप में पीता है वो क्या है, एक सुअर बन जाता है, पिग बन जाता है। ये क्या है, एक फेट है, भाग्य है उस चैंपियंस का, ऑडेसिस के। और, अ, इन द ऑडेसी में इंडिया जो क्या है वो एक सोसर्स है, सोसरस है। क्या है, उन्होंने इंडिया को एक जादूगर ही बताया है due to the climate condition, किसकी मतलब वातावरण की कंडीशन के बारे में। People who make it their home, जो लोग वहां पर घर बनाते हैं उसी टाइम पर जो घर बनाते थे वो क्या थे, डीह्यूमनाइज्ड हो जाते थे, मतलब क्या है, सुअर बन जाते थे। The continent of Ceci सर्स, सर्स बोल सकते हैं आप इंग्लिश में और हिंदी में सेसी। जो कॉन्टिनेंट है वो क्या रिवील करता है कि Chaudhuri detestation of India as its pathological extreme, the influence of this Circe has made insanity and inertia. क्या है, अ, चौधरी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, उन्होंने क्या कहा है कि सर्स ने उसे काफी ज्यादा प्रभावित किया है और उसके प्रिंसिपल जो सिद्धांत एट्रीब्यूट है जो आज के दिनों में हिंदुस में वो नहीं है, पहले जो था वो क्या है, सर्स है, उसने क्या बनाया था, इसैनिटी और इनर्टिया, मतलब ईमान और जड़ता को दिखा-, दिखाता था वो सर्स, जिससे क्या है चौधरी काफी ज्यादा प्रभावित हुए थे। ही रिवीला परफेक्टली, वो क्या बताते हैं ओरिएंटलिस्ट के बारे में, जो क्या है एटीट्यूड था इंडिया का। ही ग्लोरीफाई एनिसेंट वैदिक इंडिया, और उसमें किस चीज को दिखाया गया है, वैदिक इंडिया के बारे में दिखाया गया है, पर आज के टाइम में उन्होंने उसमें से कुछ भी नहीं मिल पाया। His attempt to trace a European lineage for him, क्या है, एक यूरोपियन लीनेज था उनके, उन्होंने अपने लिए बनाया था, जिसे क्या कहा जाता है, an instance of acute Anglophilia. उनकी जो लेटर बुक आई थी इंटेलेक्चुअल एक्सपोजिशन की, आ, उसका क्या था, मतलब इंटेलेक्चुअल इन इंडिया जो 1967 में पब्लिश किया गया था आर्टिकल, और टू लीव और नॉट टू लीव 1970 में पब्लिश किया गया था। और उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, उद्देश्य क्या था, आ, मतलब इंडिया के ऊपर जिनके कमेंट्स थे, मतलब कमेंट्स को शो किया गया था, मतलब इंडिया के लिए क्या क्या व्यू है बाकी लोगों के। Though he consistently criticized the Anglicized Indian, his essay have appeared in journals like the, ये जो एसे थे ये कौन से जर्नल में, आ, दिखाए गए थे, the Illustrated Weekly of India and London magazine में। और ये जो कलेक्शन थी वो क्या थी, East is East and West is West, ये उनकी कलेक्शन का नाम था, जिसे क्या है किसके द्वारा एडिट किया गया था, उनके सन द्वारा, उनके बेटे द्वारा इसे 1996 में पब्लिश किया गया था। ये था हमारे पास सिक्स पैराग्राफ। नाउ हमारे पास इंट्रोडक्शन का लास्ट पैराग्राफ है।
सिक्स पैराग्राफ स्टार्ट करते हैं। His biography of Clive, Robert Clive of India is overwhelmingly favourable to this Nawab who enriched himself through loot. उन्होंने क्या है बायोग्राफी ऑफ क्लाइव के बारे में बताया है, रॉबर्ट क्लाइव ऑफ इंडिया के बारे में, जिसमें उन्होंने फेवर किया है नवाब, नवाब को, जिसमें उन्होंने खुद को लूट से समृद्ध कर लिया है, इनरिच कर लिया है। Chaudhuri attempt to justify Clive's rapacity on the ground that, क्या बताया है उन्होंने, जस्टिफाई किसके लिए किया है, क्लाइव के लिए। The acceptance of gift was not contrary to the regulations then in force. जो स्कॉलर हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्कॉलर हैं, जैसे the life of professor the R T Hon Frederick Max Muller, उन्होंने क्या कंसीडर किया था चौधरी की बेस्ट बुक। उन्होंने क्या कहा था, ये चौधरी की बेस्ट बुक्स हैं, और जिससे उन्हें, उन्होंने किसको जीता था, साहित्य अकेडमिक अवार्ड को। उनको साहित्य अकेडमिक अवार्ड बुक्स के, अ, काफी ज्यादा अच्छे होने से बेस्ट बुक के लिए मिला था, और ये 1975 में उन्होंने गोट किया था। ये था हमारे पास लास्ट पैराग्राफ। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपको ऑब्जेक्टिव और इंट्रोडक्शन Nirad C. Chaudhuri की अच्छे से समझ आ गई। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इनका इम्पोर्टेंट टॉपिक जो meg7 में आता ही आता है। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, the autobiography of an unknown Indian. तो ये लिखने से पहले हमें इंट्रोडक्शन एक राइटर की जरूर देनी होती है, तो ये वीडियो उसके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेगी। और नेक्स्ट वीडियो में इसका इंपॉर्टेंट टॉपिक ही डिस्कस करेंगे, the autobiography of an unknown Indian. So guys, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके जरूर बताना कि ये वीडियो आपके लिए कितनी हेल्पफुल रही है। Thank you guys, bye bye, have a nice day.